संजे लीला भंसाली के फिल्म पद्मावती प्रसिद्ध हिंदू राजपूत रानी पद्मीनी की किवंदती पर आधारित है जिसका वर्णन सूफी कवी मलिक मुहम्मद जैसी द्वारा 1540 में लिखित कविताप पद्मवत में मिलता है वहां मेवाड के राजपूत शासक रावल रतन सिंग की पद्मी थी 1303 में दिल्ली सलतना के तुर्क शासक अलाउद बिन खिल जी ने राजपूताना में चत्तौर किले को घेर लिया रानी पद्मिनी को पकड़ने के लिए उसमें आक्रमन कर दिया मरने से पहले पुरुशों ने कई दुश्मरों को मार गिराया वही रानी पद्मिनी ने कई महिलाओं के साथ अपना सम्मान बचाने के लिए जोहर किया